कुछ दिनों पहले चेहरे की ये हालत हो गई थी, कलर बहुत ज़्यादा डाउन हो चुका था, इस तरीके की झाइयों के दाग धब्बे नजर आ रहे थे और दिन ब दिन ये बढ़ रहे थे। पर मैंने इसके लिए एक घरेलू नुस्खा आजमाया जो कि मुझे बहुत ही कमाल का रिजल्ट दिलाया कुछ ही दिनों में, जो कि मैं आपके साथ अभी शेयर करने वाली हूँ। देख सकते हो इसका रिजल्ट। अभी मेरा चेहरा इस तरीके से रंग भी बहुत खिला खिला लग रहा है और साथ ही में जो दाग धब्बे थे वो भी पूरे गायब हो चुके हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत ही अच्छा रिजल्ट आया सिर्फ और सिर्फ घर की कुछ चीज़ों का यूज़ करके। और ये ऐसा नुस्खा है कि किसी भी स्किन को बहुत ही आराम से सूट करेगा और बिल्कुल घर की बेसिक कुछ चीज़ों का यूज़ करना है। बस इसमें हम दो स्टेप में इसे फॉलो करेंगे। वीडियो को पूरा एंड तक देखिए तभी आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। और पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। तो देखिए यहाँ पे हमें एक आलू लेना है, मीडियम साइज़ का आलू अच्छे से साफ करके ले लीजिए। इसके बाद इसका ऊपर का हिस्सा हमें निकालना है और जैसे इसका ऊपर का हिस्सा निकालोगे तो इसे बिल्कुल धोना नहीं है, पहले ही अच्छे से आप इसे धो के ले लीजिए। और यहाँ पे मैंने बड़ा आलू लिया है, चाहो तो आप छोटा भी ले सकते हो। और जैसे कि हम सभी को पता है आलू बहुत अच्छा होता है हमारे स्किन के लिए, एक बार आप ट्राई करके देखिए। आलू को कुछ हम अलग तरीके से यूज़ करने वाले हैं जिससे कि इसका बेस्ट और इंस्टेंट रिजल्ट मिलता है। इसके बाद देखिए आलू को हमें कद्दूकस करना है, बिल्कुल बहुत ही आराम से कद्दूकस हो जाता है। और यहाँ पे आपको एक बात का और ध्यान रखना है कि जो आलू है ना वो थोड़ा फ्रेश होना चाहिए, आ, तो क्योंकि जो आलू पुराने आलू होते हैं ना वो सॉफ्ट हो जाते हैं, इससे आप पहचान लीजिए। जो थोड़ा सा टाइट आलू होगा ना तो उसे यूज़ कीजिए, उससे ही ज़्यादा जल्दी फ़ायदा मिलेगा। और हाँ, आप ये वीडियो किस गांव से या शहर से देख रहे हो जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए ताकि मेरा वीडियो कहाँ कहाँ पहुँचा मुझे पता चल सके। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। इसके बाद यहाँ पे हमें इसको एक छन्नी में डाल के या फिर किसी कॉटन के कपड़े में डाल के अच्छे से इसको दबा के इसका रस जूस निकालना है। बहुत सारा रस होता है इसमें और जैसे कि आप सभी ने इसका रस यूज़ किया होगा, पर एक गलती हम यहाँ पे कर देते हैं कि पूरा का पूरा रस यूज़ कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमें इसे पूरा का पूरा यूज़ नहीं करना है, इसका कुछ ऐसा पार्ट ही हम यूज़ करेंगे जो कि हमारे लिए बेनिफिशियल होगा। तो ये देखिए मैंने इसको अच्छे से थोड़ा दबा के इसका जूस निकाल लिया है। अब इसे हम फेंकेंगे नहीं, जो कि बचा हुआ हिस्सा है इसे भी हम यूज़ करेंगे। और ये जो लिक्विड है ना इसे हम साइड में रख देते हैं और इसका भी यूज़ हम करने वाले हैं, पर इसमें थोड़ा प्रोसेस होना बाकी है। तो इसके लिए आपको इसको बिल्कुल भी हिलाए बिना साइड में अच्छे से रख देना है। और ये देखिए ये जो निकला हुआ हिस्सा है ना आलू का, इसे हम बिल्कुल बॉडी स्क्रब की तरह यूज़ कर सकते हैं, पर इसके अंदर आपको डालना है थोड़ा सा दूध। दूध यहाँ पे देखिए कच्चा दूध डालोगे तो और अच्छा है, और अगर नहीं है तो नॉर्मल कोई भी दूध या फिर आप यहाँ पे गुलाब जल भी डाल सकते हो। डाल के इसे अच्छे से मिक्स करना है। अगर आप बाहर का कोई स्क्रब यूज़ करते हो, फेस पैक यूज़ करते हो तो आज ही बंद कर दीजिए। तो ये देखिए शांत होना ये चालू हो चुका है थोड़ा सा, तो अभी हम इसे साइड में रखते हैं और इसे यूज़ करते हैं। तो देखिए जैसे आप कोई भी स्क्रब, बॉडी स्क्रब लेते हैं बहुत ज़्यादा महंगा होता है, तो एक बार ये यूज़ करके देखिए, मैंने खुद इसका रिजल्ट देखा, इंस्टेंट रिजल्ट दिखता है। और इसे देखिए कब कहाँ कैसे यूज़ करना है वो तो हम देखेंगे ही, पहले देखते इसे कहाँ कैसे यूज़ करना है। तो ये देखिए यहाँ पे क्या करना है, थोड़ा सा हमें इसे लेना है और इस तरीके से हल्के हल्के हाथों से रगड़ते हुए फेस के ऊपर इसे लगाना है। जैसे कि मैंने कहा बिल्कुल आप इसे बॉडी पे लगा सकते हो, बॉडी स्क्रब की तरह यूज़ कर सकते हो, क्योंकि बहुत ज़्यादा निकल आता है। महंगे महंगे बॉडी स्क्रब इसके सामने फीके पड़ जाएंगे, इतना अच्छा ही रिजल्ट देगा। और इस तरीके से बस हल्के हल्के हाथों से लगाकर हमें कुछ सेकंड मसाज करनी है और उसके बाद चेहरे को धोना नहीं है। चाहो तो आप इसको जैसे टिश्यू पेपर से पोंछ सकते हो, पर कोई जल्दी नहीं है, क्योंकि इसके बाद हम आगे तुरंत ही एक प्रोसेस करने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पे जो लिक्विड था ना आलू का रस निकाल के रखा हुआ था, तो उसमें जो ऊपर की तरफ पानी होता है ना, वो हमारे कुछ भी काम का नहीं, उसे आपको निकाल के फेंकना है। और नीचे जो स्टार्च बचता है ना इस तरीके सा सफ़ेद कलर का, बस इसका यूज़ करना है। जबकि हम आप कई बार आपने देखा होगा या फिर यूज़ भी करा होगा, पूरा का पूरा आलू का जूस यूज़ कर लेते, उससे बिल्कुल भी फ़ायदा नहीं मिलता है। पर इस तरीके से अगर आप यूज़ करोगे ना, बहुत अच्छा रिजल्ट आता है। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसके अंदर डाला है थोड़ा सा बेसन का आटा, आप चाहो तो गेहूँ का आटा भी डाल सकते हो या फिर मुल्तानी मिट्टी भी डाल सकते हो। इसके बाद देखिए बिल्कुल थोड़ा सा ही डालना है और थोड़ी सी हल्दी डालनी है और अच्छे से हम इसको मिक्स करेंगे। और इससे पहले हमें और एक चीज़ इसमें डालनी है, वो है टूथपेस्ट। देखिए अगर आपकी स्किन सेंसिटिव नहीं है तो आप ज़रूर इसके अंदर टूथपेस्ट डालिए, बहुत अच्छा रिजल्ट आता है। कोई भी आप टूथपेस्ट यहाँ पे ले सकते हो और सेंसिटिव है तो आप इसे ना डालें। और जैसे आप अगर यूज़ भी करना चाहते हो डाल के, तो बस थोड़ा सा हल्का सा पहले लगा कर देखिए। वैसे तो कोई दिक्कत नहीं होती है, पर बहुत लोगों की स्किन सेंसिटिव होती है, इसीलिए मैंने बोला मैं तो हमेशा लगाती हूँ, मुझे कोई दिक्कत नहीं होती है। और इस तरीके से हमें अच्छे से इसे मिक्स करना है। और इसके अंदर हमें और एक चीज़ ऐड करनी है, वो है एक तो आप कच्चा दूध डाल दीजिए या फिर यहाँ पे रोज़ वाटर भी डाल सकते हो। बिल्कुल थोड़ा सा डालना, इसे ज़्यादा हम पतला नहीं करेंगे। और जैसे कि इसके अंदर स्टार्च हमने आलू का डाला हुआ था, तो देख सकते हो बिल्कुल गाढ़ा हो चुका है, पानी का एक भी बूंद हमने ऐड नहीं करा है। इसके बाद थोड़ा सा दूध डाल के मैं इसे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। और हाँ, चैनल पे नए आए हों तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, ऐसे यूज़फुल वीडियोज़ मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। और देख सकते हो यहाँ पे ना, जैसे मैंने कहा दो तीन चीज़ें आप ऐड कर सकते हो, जैसे कि मुल्तानी मिट्टी हो गई या गेहूं का आटा भी बहुत अच्छा होता है स्किन के लिए। और यहाँ पे बेसन का आटा तो जैसे हम बनाती है फेस पैक, पर ये फेस पैक आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, इंस्टेंट ग्लो मिलेगा। और साथ ही में अगर आपको जैसे कोई दिक्कत नहीं है झाइयों की या दाग धब्बों की स्किन रिलेटेड, तो भी आप इसका यूज़ कर सकते हो, क्योंकि नॉर्मल भी हम कहीं जाना होता है पार्टी वगैरह में तो फेस पैक लगा ही लेते हैं बाहर का जो आता है। पर उसके अलावा अगर आप ये लगाते हो ना तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा और बिना किसी खर्चे के भी हम बना सकते हैं। और देख सकते हो इस तरीके से हमें फेस के ऊपर लगाना है। पहले हमने स्क्रब किया था और जैसे आप कोई भी चीज़ लगाते हो ना, घरेलू नुस्खे करते हो, तो पहले चेहरे को अच्छे से साफ धो लीजिए, क्योंकि कोई भी क्रीम केमिकल उसके ऊपर नहीं होना चाहिए। इसके बाद जो भी चेहरा है उसे ड्राई करके आप उसका आगे की प्रोसेस कर सकते हो। तो इस तरीके से देखिए हमें हल्के हल्के हाथों से इसे लगाना है और लगाकर जैसे आप इसे ज़्यादा नहीं पाँच या छः मिनट तक रखिए, क्योंकि ये हल्का सा जैसे हमने ड्राई ही कराए, ज़्यादा गीला नहीं करा, तो तुरंत ही ये सूखने लगता है। और सूखने के बाद देखिए क्या करना है हमें, जैसे आपने इसे तुरंत ही कोई भी फेस पैक लगाते हो तो जैसे इसे लगाने के बाद सूखता है तो पानी से तुरंत धोते हो, तो ये यहाँ पे नहीं करना है। यहाँ पे आपको करना है इसे जैसे पाँच छः मिनट बाद ये सूख जाएगा तो थोड़ा सा आपको लेना है दूध, दूध ही ले लीजिए या फिर गुलाब जल ले लीजिए। और इसके बाद देखिए इस तरीके से हल्के हल्के हाथों से मसाज करनी है। तो देखिए इसका जो तरीका है ना वो अलग है, जैसे आप नॉर्मली फेस पैक लगाते हो या फिर कोई रेमेडी आपने देखी होगी उस तरीके से यूज़ करोगे तो इसका फ़ायदा नहीं होगा, पर इस तरीके से करोगे तो घर बैठे फेशियल जैसा निखार आपको मिलेगा। साथ ही में दाग धब्बे झाइयाँ भी खत्म हो जाएगी, स्किन टाइटनिंग का, स्किन ग्लोइंग का भी ये काम करता है। और इस तरीके से दूध लगाना है और हल्के हल्के हाथों से जो भी फेस पैक सूखा हुआ था उसे गीला करना है और जैसे मसाज करनी है। अगर तुरंत ही इसे धो दोगे ना तो ज़्यादा कुछ आपको फ़ायदा नहीं मिलेगा, पर इस तरीके से हल्के हल्के हाथों से कुछ ही सेकंड मसाज करनी है। उसके बाद फ्रेश वाटर से हमें पूरा चेहरे को अच्छे से धोना है और यहाँ पे कोई भी गर्म पानी बिल्कुल यूज़ नहीं करना, नॉर्मल पानी से चेहरे को धो दीजिए और इसे फिर ड्राई कर लीजिए। साथ ही में इसके बाद यहाँ पे हमें कोकोनट ऑयल, मॉइस्चराइज़र या कोई भी लोशन लगाना है, ये ज़रूर कीजिए। और साथ ही में आप देख सकते हो हफ्ते में दो तीन बार यूज़ करने से ही मेरी जो झाइयाँ हैं पूरी खत्म हो चुकी है, चेहरा भी बहुत अच्छे से ग्लो कर रहा है। आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिए और वीडियो पसंद आया हो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही में आपको ये वीडियो कैसा लगा कॉमेंट में बताइए। पूरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू.